हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए आपके ODISHA_SSB का एग्जामिनेशन एकदम पास आ चुका है। तो यहाँ पे हम मॉक टेस्ट करवा रहे हैं। अ, तो आप मॉक टेस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं, फुल syllabus का है, पूरा टॉपिक वाइज भी है। तो काफ़ी यहाँ पे question है जहाँ पे आपको PDF plus hand written notes दे दे रहे हैं, ऑडियो नोट जो कि बहुत बढ़िया दे दे रहे हैं, एक्सप्लेनेशन और वीडियो सोल्यूशन भी होता है। तो आप ज्वाइन करना चाहते हैं, 70 से ज़्यादा लोग हमारे मॉक टेस्ट में इनरोल हो चुके हैं। आप इस नंबर पे कॉल करके या, अ, जानते ही हैं, मॉक टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलो, अ, देखो हम डे 2 के साथ आए हैं, बहुत सारे question लेके। यहाँ पे हम आपको आंसर बताएंगे और थोड़ा सा साथ में एक्सप्लेनेशन भी बताएंगे। जो चीज़ें आपको नहीं पता हो वो आप क्या कर सकते हो, नोट कर सकते हो। ठीक है, चलो फोकस मोड पे आ जाते हैं ना। तो देखो पहला question है, protein binding region of DNA are generally identified by. तो देखो डीएनए पे क्या होता है, अगर डीएनए को आप डीएनए से डाइजेस्ट कराओगे तो डीएनए कट हो जाएगा अलग-अलग फ्रैगमेंट में। लेकिन ऐसा होगा कि अगर डीएनए पे जहां पे प्रोटीन बाइंड किया रहेगा तो वहां पे वो डीएनए वन जो रहेगा वो कट नहीं कर पाएगा। तो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस कराओगे तो एक, अ, लाइट बैंड मिलेगा जो कि कट हुआ रहेगा, एक मिलेगा डार्क बैंड जो कि थोड़ा कम मूव करेगा, वहां पे प्रोटीन बाइंडिंग बाइंड रहेगा। तो जो ज्यादा मूव करेगा मतलब वहां पे प्रोटीन बाइंड नहीं था, जो कम मूव करेगा वहां पे प्रोटीन बाइंड था। तो डीएनए फुट प्रिंटिंग यही बताता है कि आपके डीएनए पे प्रोटीन कहाँ कहाँ बाइंड करता है। ओके, तो इसका क्या राइट आंसर होगा, ये राइट आंसर होगा। फिंगर प्रिंटिंग तो आपको पता ही है, variable number of tandem repeat होते हैं, वहां पे, अ, वही वीएनटीआर का यूज करके अपना करते हैं। नॉर्दर्न ब्लॉटिंग के लिए आरएनए के बारे में पता करने के लिए, आरएनए को डिटेक्ट करने के लिए, और वेस्टर्न का प्रोटीन के लिए होता है। अब देखो जीएफपी टैगिंग क्या चीज है, ग्रीन फ्लोरेसेंस प्रोटीन होता है, यहाँ पे कुछ ऐसे फ्लोरेसेंस डाई वाई होते हैं, डाई नहीं, ऐसा समझो कि, अ, जीएफपी एक प्रोटीन की तरह होता है। अगर किसी भी सेल को आप टैग कर दो, मान लो आपके बॉडी में आरबीसी मूव कर रहा है इधर से उधर, तो किसी पार्टिकुलर आरबीसी को आप मूव कर दो, मतलब इससे टैग करा दोगे जीएफपी से, तो ये जहां जहां वो सेल जाके मूव करेगी वहां वहां लाइट देगा। तो जीएफपी क्या करता है, इनेबल करता है मोबिलिटी ऑफ लिविंग सेल को पता करने के लिए। तो ये इसका ये होगा राइट आंसर। चलो अगले question में चलते हैं हम। The finest resolution of study of internal ultra structure. देखो इंटरनल को आपको स्टडी करना है, इंटरनल अल्ट्रा स्ट्रक्चर को आपको स्टडी करना है, तो आपको क्या लेना पड़ेगा, टेम लेना पड़ेगा, ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप लेना पड़ेगा। ठीक है, और स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप या सेम कहें तो ये क्या होता है, इससे हम पता करते हैं आपके एक्सटर्नल को। आपको लिविंग सेल का स्टडी करना हो तो आपको फेज कांस्टेंट लेना पड़ेगा। तो ये देखो इंटरनल के लिए, ये एक्सटर्नल के लिए, लिविंग सेल की स्टडी के लिए फेज कांस्टेंट। ठीक है, तो बी सी होगा इसका राइट आंसर। अब देखो अगला question है कि एस्केरिया कोलाई को एक नेक डीएनए कैसे लेता है। अगर कहीं पे एक एस्केरिया कोलाई ग्रो कर रहा है और वहां पे सराउंडिंग में एक नेक्ड डीएनए है, तो उस नेक्ड डीएनए को वो कैसे लेगा, तो वो कैसे लेगा, ट्रांसफॉर्मेशन करके। तो एफ ग्रिफिथ ने 1928 में उसके ऊपर ना डिप्लोकॉकस निमोनी के ऊपर एक्सपेरिमेंट करके बताया था कि कैसे ट्रांसफॉर्मेशन होता है। एस थर्ड और आर सेकेंड का लेके काम किया था उसके ऊपर। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू लेता है अपने अंदर। कंजुगेशन को देखो लीडरबर्ग एंड टैटम में बताया था, बोले थे एक एफ प्लस वाला स्ट्रेन होता है, एक एफ माइनस वाला स्ट्रेन होता है, दोनों में कंजुगेशन ट्यूब बनता है। रोलिंग सर्कल मेथड के द्वारा प्लाज्मिड अपने आप को रिप्लिकेट करके जाता है उसको। ट्रांसडक्शन के बारे में देखो किसने जिंडर एंड लीडरबर्ग ने बताया था कि बैक्टीरिया में जो होता है जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन कराने के लिए बैक्टीरियोफेज हेल्प करता है। तो ये सारा चीज आपको बताया गया। इलेक्ट्रोफोरेसिस देखो इलेक्ट्रोफोरेसिस जो होता है ए टिसेलियस ने इसकी डिस्कवरी की थी। एक ऐसा टेक्निक है जिसका हम यूज करके बायोमोलिक्यूलर लाइक डीएनए, प्रोटीन, आरएनए को हम सेपरेट कर सकते हैं। अगला question है which among the following marker detected due to change in the base sequence recognition site of restriction site enzyme. तो देखो कभी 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 क्या होता है ना कि रिस्ट्रिक्शन साइट एक डीएनए में देखो रिस्ट्रिक्शन साइट होता है, तो जब रिस्ट्रिक्शन साइट को सही सही पहचान लिया जाता है तो अच्छे से फ्रेगमेंट को जनरेट किया जाता है, मतलब मान लो अच्छा अच्छा बेस पेयर का बन रहा है, लेकिन कभी कभी क्या हो रहा है कि जो रिकग्निशन सीक्वेंस है ना वहाँ पे चेंज हो जा रहा है, उसको सही से पहचान नहीं पा रहा है। तो कभी आपको दो बेस पेयर का फ्रेगमेंट मिल रहा है, कभी तीन बेस पेयर का, कभी छह का, कभी आठ का, ऐसे करके। मतलब ये आर एफ एल पी का मतलब है रिस्ट्रिक्शन फ्रेगमेंट लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म, अलग अलग लेंथ का आपको डीएनए मिल रहा है अलग अलग साइड पे, क्योंकि ये पहचान रहा है। ये देखो एस एन पी होता है शॉर्ट टैंडम रिपीट्स, तो और रैपिड होता है रेस्ट्रिक्शन एम्पलीफाइड पॉलीमॉर्फिक डीएनए होता है। अ, और चलो ये देखते हैं question आपको देखो अ, पढ़े हो गए ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए, तो यही पूछ रहा है भैया रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाने के लिए स्टेप कौन कौन सा है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के लिए है, तो देखो कहीं भी क्राइम हो गया या कुछ भी हो गया तो वहां पे क्या फॉरेंसिक की टीम जाती है, मूवी में देखे हो आप ना, फॉरेंसिक की टीम जाती है, वहां से बाल हो गया, नाखून हो गया या ब्लड का सैंपल कलेक्ट करती है। क्या करती है, सैंपल कलेक्ट करती है। सबसे पहले दो, दो हुआ तो देखो तीसरा और चौथा ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। सैंपल कलेक्ट करके क्या करती है, वहां से अगर मान लो सलाइवा है, स्पर्म है, नाखून है, ब्लड है, वहां पे क्या करती है डीएनए को एक्सट्रैक्ट करती है। तो टू के बाद वन, तो यही वाला राइट आंसर है। इसको और देख लेते हैं। फिर देखो सैंपल डीएनए को निकालने के बाद उसको क्या कराती है, उसको रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से ट्रीट कराती है, फिर कट कराने के बाद जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करा के अपना डिजायर वाला डीएनए को अलग करती है। फिर क्या करती है, उसका ब्लॉटिंग करवाती है, नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन पे ट्रांसफर कराते हैं। फिर फिर क्या कराते हैं, हाइब्रिडाइजेशन कराते हैं, जो अपना मतलब एक डीएनए रहता है जो नॉन सीक्वेंस का, उससे फ्यूज कराते हैं। फिर ऑटो रेडियोग्राफी करा के देख लेते हैं। तो बहुत सिंपल सिंपल चीजें हैं।
अगला क्वेश्चन है कि आपका एक दोस्त है जो कि जिराफ के गर्दन को देख रहा है, कह रहा था कि जिराफ ने अपने गर्दन को लंबा करके लंबे पत्तियों तक पहुँच जा रहे थे। Its offspring inherited long neck as result. Which statement is most likely to be helpful correcting this student misconception? तो आपका जो दोस्त था वो कह रहा था कि भैया जिराफ जो होते हैं ना वो पत्तियों तक पहुँचने के लिए अपनी गर, गर्दन जो होती है ना वो लंबा कर लेती हैं, जिसके वजह से जो होता है उनके बच्चा का भी गर्दन लंबा हो जाता है। तो आपका ये दो दोस्त है वो गलत समझ रहा है, तो उसको कैसे आप समझाओगे? ऐसे समझाओगे कि जो भी आपके करेक्टर है जो उसके लाइफ टाइम में एक्वायर्ड होते हैं वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में नहीं पास होते हैं, ठीक है, जिराफ का। तो ये सारा चीज है, उससे आप समझा दोगे। जैसे वो कुम्हार था या कह दो वो जो, अरे यार लुहार, वो अपने बाएँ हाथ का ज्यादा यूज करता है, मसलदार बन जाता है, लेकिन उसके बच्चों का नहीं होता है। तो भैया कोई भी जो करेक्टर है वो अगर पेरेंट्स ने अपने लाइफ टाइम में गेन किया तो वो बच्चों में नहीं जाता है, यद्यपि अगर वो जर्म प्लाज्म सेल में रहता है तभी जाता है, ठीक है। तो विजवान ने इसका वाट लगाया था, तो यही होगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है आपका, which of the following statement is not correct. चलो कुल पूरा देखते हैं। Sexual reproduction alone is sufficient for evolution of population. अरे भैया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के साथ साथ म्यूटेशन हो गया, जेनेटिक ड्रिफ्ट हो गया, बहुत सारा चीज होता है ना, यही वाला जो है गलत है। और ऑप्शन देख लेते हैं क्या क्या है यहाँ पे। Hardy Weinberg is only applicable to non evolving population, बिल्कुल सही बात है। Hardy Weinberg equilibrium P square plus Q square plus two P Q होता है, is equal to one होता है। तो उसमें क्या कहता है भैया, हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम में रहने के लिए पॉपुलेशन में कोई भी इवोल्यूशन नहीं होना चाहिए, रैंडम रैंडम मैटिंग होना चाहिए, ठीक है, और क्या वहाँ पे जीन फ्लो ये सब नहीं होना चाहिए। नेचुरल सिलेक्शन जो है ग्रेजुअल प्रोसेस है, मतलब स्टेप बाय स्टेप होता है, थोड़ा थोड़ा करके होता है, बिल्कुल सही बात है। जेनेटिक ड्रिफ्ट कर, क्या करता है, एलील को फिक्स कर देता है, बिल्कुल सही बात है। अब देखो ये हैमिल्टन रूल या इसे हम बोले तो एल्टूरिज्म से क्वेश्चन आया है। तो यहाँ पे क्या होता है कि एक ऑर्गेनिज्म होता है, एक जानवर होता है, अपना घाटा करवा के अपने नोन वंश का, अपने रिश्तेदारों का बहुत फायदा करा देता है। लेकिन वो जो फायदा कराता है रिश्तेदारों का, अपना जो घाटा कराता है, वो एक बात का एकदम ध्यान रखता है कि उसको जो घाटा हो रहा है रिश्तेदारों के फायदे से कम, मतलब जो घाटा हो रहा है वो कम से कम घाटा होना चाहिए और फायदा जो होना चाहिए ज्यादा से ज्यादा, तभी वहाँ पे हैमिल्टन रूल लगेगा। यानी कि आरबी हमेशा ग्रेटर देन सी होना चाहिए, यानी सी बराबर कास्ट है, कास्ट कम से कम हो लेकिन बेनिफिट ज्यादा से ज्यादा हो। और यहाँ पर आर का मतलब है जेनेटिक रिलेटेडनेस, जैसे उसको अगर किसी का हेल्प करना हो तो वो देखेगा कि वो हमारे से जेनेटिकली कितना रिलेटेड है। जैसे एक बच्चा होता है, उसके पेरेंट्स अगर किसी मुश्किल में है या पेरेंट्स उसके बच्चे किसी मुश्किल में है, तो वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। लेकिन ये चच्चा के लड़के हो गए या किसी नॉन वंश के हो गए तो वहाँ पे जेनेटिक रिलेटेडनेस कम होता है, तो वहाँ पे रिस्क कम लेते हैं, ठीक है। तो ये बी वाला राइट आंसर होगा।
अगर आप एक पॉपुलेशन को स्टडी कर रहे हैं तो आपको कौन-कौन से मेजरमेंट हैं जो ध-, ज़्यादा ध्यान में रखने चाहिए। तो पॉपुलेशन में देखो डेंसिटी हो गया, यानी कि कितना नंबर में ऑर्गेनिज्म एक पार्टिकुलर एरिया में प्रेजेंट है। डिस्पर्जन हो गया, मतलब कैसा रैंडम डिस्पर्जन है कि क्लम्ड है कि यूनिफॉर्म है। फिर उसका, अ, डेमोग्राफी कैसा है, तो वही सारा चीज। तो पॉपुलेशन को देखो, एनुअल प्रिसिपिटेशन ये सब पॉपुलेशन में नहीं करेंगे, प्रिसिपिटेशन नहीं होगा। जीन फ्रीक्वेंसी ओवर टाइम ना रिप्रोडक्टिव ये नहीं होगा, तो बी वाला ही सही होगा। ठीक है जी, समझ पा रहे हो? चलो आगे चलते हैं। अगर what would, what would happen if the keystone predator species have been remove from community. देखो आप तीन स्पीसीज को समझो, मतलब ऐसे समझो कि एक पोखरा था, एक तालाब था, वहां पे तीन तरह की मछलियां थी। अब कैसी मछलियां थी, पहले एकदम एकदम बुच्ची सी, एकदम छोटी सी मछली थी, फिर वहां पे एक उससे बड़ी मछली थी। नॉर्मली क्या हो रहा था, छोटी मछली के ऊपर उससे बड़ी जो मछली थी वो खा रही थी, ठीक है, नॉर्मली। लेकिन वहां पे क्या था, एक बड़ा सा मछला भी रहता था, बहुत बड़ा सा मछली, जो कि वो जो मझला वाला मछली था उस पे वो फीड करती थी, जिससे कि क्या होता था, मझला वाला जो मछली था वो सारे छोटे मछलियों को खा के नहीं खत्म कर देता था। लेकिन कि, किसी कारणवश आपने गए जाल फेंक के बड़ा वाला मछला फंसा लिया, आपने मछली फंसा ले आए। अब क्या हुआ, बड़ा वाला मछली फंसा ले आए, आपने की स्टोन प्रीडेटर को वहां से हटा दिया, तो जो मझला वाला मछली है वो छोटे वाले मछली पे बहुत ज्यादा खाना खाया, जिससे कि क्या हुआ, वो छोटी वाली मछली प्रे कम्युनिटी थी, उसका नंबर एकदम घट गया, मझला वाला फिर, अ, एकदम घट गया, फिर मझले वालों को भी मिला नहीं मछली खाने को, मझला वाला भी मर गया। तो ये सब top down control, waste wash control होता है, इकोसिस्टम में पढ़ते हैं आप। तो क्या होगा, ये डी वाला आंसर होगा इसका राइट आंसर। कोई भी क्वेश्चन अगर आपको ना समझ में आए, स्क्रीनशॉट लेके हमारा नंबर नीचे चल रहा है ना, यहाँ पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं, हम आपको एक्सप्लेन कर देंगे दोबारा। अगला क्वेश्चन है, what would you call a problem with increase genetic diversity following extended time in the tissue culture. तो देखो आप टिश्यू कल्चर कराते हो ना, अलग-अलग जेनेटिक कॉम्बिनेशन होने की वजह से क्या होते हैं, प्लांट में अलग-अलग कैरेक्टर अपीयर होते हैं। किसी का पत्ती बड़ा-बड़ा है, किसी में फ्रूट छोटे-छोटे लग रहे हैं, किसी का सीड लंबा-लंबा है। तो वो सोमाक्लोनल वेरिएशन होते हैं जो कि जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन की वजह से अपीयर होते हैं। ठीक है, तो ये समझ लो, बढ़िया क्वेश्चन है। अब देखो, inverted pyramid produced by host parasite system such can be observe in the following. तो देखो पिरामिड जो होता है वो इन्वर्टेड हो सकता है या स्ट्रेट हो सकता है, तो कौन कौन, तो देखो इन्वर्टेड पिरामिड, देखो pyramid of number and biomass हो सकता है इन्वर्टेड। जैसे इन्वर्टेड पिरामिड ऑफ नंबर देखोगे तो पेड़ के ऊपर जो रहता है ए-, एक सिंगल ट्री का उसके ऊपर रहेगा। बायोमास का अगर आप तालाब का देखोगे तो वहां पे क्या रहेगा, जो, जो प्राइमरी प्रोड्यूसर रहते हैं उनका नंबर ज्यादा होता है, लेकिन क्या होता है उनका वेट कम होता है, लेकिन मछली का वेट बहुत ज्यादा होता है, नंबर कम, तो इन्वर्टेड होता है। देखो एनर्जी का पिरामिड कभी उल्टा नहीं हो सकता है, नंबर का और बायोमास का उल्टा हो सकता है, यही कहना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका बी।
ठीक है जी। अगला question है, as per the competitive exclusion principle किसने दिया था? गाउस ने दिया था। किसने दिया था? गाउसे ने। तो पैरामेशियम कॉर्डेटम और पैरामेशियम अरेलिया के ऊपर स्टडी करके गाउसे ने यह प्रिंसिपल दिया था। तो उन्होंने क्या कहा था कि ऑर्गेनिज्म क्या सेम ऑक्यूपाई नहीं कर सकते। देखो निके, निक क्या होता है, देखो दो चीज होता है, हैबिटेट होता है और निक होता है। तो हैबिटेट वो प्लेस है जहाँ पे आप रहते हैं, और निके क्या है, आप जहाँ पे रहते हैं और इंटरेक्ट करते हैं। जैसे कि देखो आपका घर आपका हैबिटेट है, समझे? ऐसे समझो आपका रूम जो है आपका हैबिटेट है, आप रूम में रहते हो, लेकिन आप इंटरेक्ट कहाँ पे, रूम को दीवार पे तो नहीं चढ़ के रहते हो, अलमारी पे तो नहीं बैठते हो, आप बैठते हो अपने बेड पे, अपने कुर्सी पे। तो बेड क्या है आपका, निक है, और बेड जो निक है इसी पे रहते हो, इसी पे खाते हो, इसी पे सोते हो और इसी पे पढ़ते भी हो बैठ के, है कि नहीं? तो ये निक है आपका बेड। और बेड पे भी आप, अगर आप सोते हो तो एक किनारे पे सोते हो, पूरा बेड पे फैल के नहीं सोते हो। तो जो बेड है आपका फंडामेंटल निक है, और जितने बेड, जैसे बेड का जो नीचे वाला एरिया वहाँ पे नहीं रहते आप, ऊपर वाले एरिया पे रहते हो, है कि नहीं? तो ये आपका रियलाइज निके है। तो रियलाइज निके छोटा होता है फंडामेंटल निके से। तो निके जो होता है ओवरलैप नहीं होना, जैसे आप अभी बेड पे बैठ के सो रहे हो, इसी पे एक छिपकली आ जाए, ऐसे दौड़ने लगे आपके लैपटॉप के ऊपर, तो आप उसको ऐसे मोबाइल पकड़ोगे, उसको मोबाइल से मारने की कोशिश करोगे, है कि नहीं? हाथ से नहीं मारोगे, हाथ में काट लेगी ना। तो छिपकली आई, नीचे ओवरलैप हुआ, कंपटीशन, कंपटीशन शुरू हो गया, आप छिपकली को भगाना चाहते हो, है कि नहीं? इकोटोन देखो, दो इकोसिस्टम का बीच का जो ट्रांजिशनल एरिया होता है उसे इकोटोन बोलते हैं। जैसे पानी है और जमीन है, तो ऐसा एरिया जहाँ पे दलदल टाइप का हो, पानी और जमीन दोनों वाला देखने को मिले। अगला question है, which of the following related to type two survivorship curve. अब देखो सर्वाइवरशिप कर्व जो होता है तीन तरीके से होता है, type one, type two, type three. तो टाइप वन जो होता है वो कॉन्वेक्स टाइप का होता है। मैं कैसे बना सकता हूँ, पेन टाइप लिया नहीं हूँ, ठीक है। टाइप वन जो होता है इंसान शो करते हैं, ह्यूमन बीइंग, उसमें देखो अर्ली एज में डेथ रेट कम होता है, जब बूढ़े होते हैं तो डेथ रेट ज़्यादा होता है, ठीक है। टाइप टू में क्या होता है, पक्षी और इंसेक्ट में होता है, वो कभी भी मर सकते हैं, तो उनमें risk of mortality remain constant रहता है। टाइप थ्री जो रहता है कान के टाइप का होता है, इनवर्टिब्रेट ऐसे छोटे छोटे प्राणियों में देखने को मिलता है। उसमें क्या होता है, अर्ली एज में जो होता है डेथ रेट ज़्यादा होता है, तो यही चीज़ है। टाइप वन जो होता है केस सिलेक्टेड स्पीसीज होते हैं। अब केस सिलेक्टेड का मतलब होता है जो बच्चे बहुत कम पैदा करे, पेरेंटल केयर ज़्यादा हो, और आर सिलेक्टेड जो हो जिसमें प्रोजेनी का नंबर क्लच साइज बड़ा हो लेकिन पेरेंटल केयर कम हो। अगला question है, nitrogen being major environmental pollutant in term of ground water. तो यही करा भैया, क्या रीजन है ग्राउंड वाटर में नाइट्रोजन एक्यूमुलेट होने का, इसलिए यही रीजन है भैया। देखो खेत वोत में आप धान लगाते हो, गेहूं, भंटा, लौकी, कोहड़ा, ठीक है, बहुत खेती करते हो, लेकिन आप यूरिया डाई पोटास बहुत ज़्यादा डालते हो। बरसात होता है बेमौसम का और सारा फर्टिलाइजर बह के जाता है आपका तालाब में, वहाँ से ग्राउंड वाटर रिचार्जिंग होती है और वहाँ पे नाइट्रोजन पहुँच जाता है। Nitrogen is a major cause of methemoglobinemia, ठीक है, बहुत सारा डिजीज उजीज होता है, तो यूरिया डाई पोटास का कम से कम यूज करना चाहिए। तो यही है, ये हो, होगा राइट आंसर, ठीक है जी।
अगला question है सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए हनी बी में क्या चीज सही है? देखो हनी बी में जो होता है हैप्लो डिप्लो सिस्टम का सेक्स डिटर्मिनेशन मिलता है। जैसे इंसानों के अंदर क्या होता है, एक्स वाई रहता है तो मेल बनता है, एक्स एक्स रहता है तो फीमेल बनता है। बर्ड में उल्टा होता है, अगर जेड जेड होता है तो क्या बनता है आपका, मेल बनता है, जेड डब्लू बनता है तो वो फीमेल बनता है। अ, लेकिन इंसेक्ट के केस में हम बात करें तो एक्स जीरो टाइप का सेक्स डिटर्मिनेशन होता है। अगर देखो डिप्लॉयड सॉरी इंसेक्ट के अंदर एक्स जीरो टाइप का होता है, ये इंसेक्ट ही है, तो इसमें क्या होता है आपका, देखो फीमेल रहेगी तो वहाँ पे डिप्लॉयड नंबर ऑफ क्रोमोसोम रहेगा, और मेल रहेगा ड्रोन रहेगा तो वो हैप्लॉयड एक्स रहेगा तो सोलह नंबर ऑफ क्रोमोसोम रहेगा। चीजें बहुत सिंपल है, देखो practice makes the man perfect. अब मैन कह रहा हूं तो इसमें फीमेल भी आती है। Practice makes the student perfect, अब सही है। तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो, कोई भी question नहीं आता गूगल करो, उसके बारे में पढ़ो आप। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि आप जैसे आज ही मोटिवेट हो गए कि आज ही हमको पहले से नहीं पढ़े हैं, आज ही हम सारा चीज़ कर लेंगे, नहीं, थोड़ा टाइम लगेगा। आप कंसिस्टेंसी के साथ रहेंगे तो आगे चीज़ें सीख लेंगे। ड्वार्फिज्म, अब देखो ड्वार्फिज्म किस हार्मोन के द्वारा कंट्रोल किया जाता है, तो देखो जीए जो है जिब्रेलिक एसिड, कुरोसावा ने 1926 में जापान के बैकएंड गीत से खोज किया था। तो जिब्रेलिन का काम क्या होता है, ये बोल्टिंग करा देता है, यानी कि इंटरनोडल इलोंगेशन करवा देता है। तो जो जेनेटिकली डॉग प्लांट रहेंगे उनको ये सही कर देगा। ऑक्सिन का काम क्या है, ऑक्सिन का, अ, काम जैसे कि जाइलोजेनेसिस हो गया, ये सब करके, अ, ऑक्सिन ये सब है, फोटोमार्फोजेनेसिस ये सब कराता है। आईबीए तो जानते ही ऑक्सिन ही है। अब देखो एम्ब्रियो सैक में हमने बताया था मोनोस्पोरिक होता है, बाइस्पोरिक एंड टेट्रास्पोरिक। तो बाइस्पोरिक में दो फंक्शनल मेगास्पोर होते हैं, बाइस्पोरिक एलियम में मिलता है और एंडोमियन में मिलता है, तो ये आप जानते रहेंगे। ब्यूटी ऑफ फ्लावर, बाउगनवेलिया देखोगे तो बाउगनवेलिया में फ्लावर बहुत छोटा सा होता है, जो पिंक कलर का होता है, जो येलो कलर का पत-, होता है, जो फूल आप सोचते हो एक्चुअली में वो ब्रैक्ट होता है ना। देखो मुसिंडा में जो होता है वो पिंक कलर का वो कैलिक्स होता है। अगर मुसिंडा का फ्ला-, ब्यूटी पूछे कि मुसिंडा में क्यों होता है तो वो कैलिक्स होता है। और बाउगनवेलिया में जो होता है वो पिंक कलर का, बाउगनवेलिया नहीं देखे हो? अरे क्या दिक्कत है नहीं देखे हो, गूगल करो, गूगल करो, जब देखोगे अरे ये, ये प्लांट तो हमने देखा है, बस आप नाम नहीं जानते हो, देखो सब कुछ हो, यही चीज है। देखो आप ना क्या करते हो, रटते हो, अभी चीजों को समझना पड़ेगा आपको। गूगल करो बाउगनवेलिया देख लिया, गूगल करो। अब आपको नहीं पता है कैलिक्स क्या है, करोला क्या है, ब्रैक्ट क्या है, पेरियांथ। एक फ्लावर का स्ट्रक्चर देखो जो, अ, प्रोटेक्टिव ग्रीन कलर का ऐसे नीचे नीचे रहता है, टमाटर पे वो जो ग्रीन कलर का कैलिक्स होता है, कोरोला एक्चुअली में जो कलरफुल दिखता है वो कोरोला है। पेरियांथ जो है मोनोकार्ट में कैलिक्स कोरोला फ्यूज हो जाता है तो पेरियांथ यूनिट टेपल बोलते हैं। तो ये सारी चीजें हैं, आपको देखो पढ़ना तो पड़ेगा। आप देखो मे बी जैसे ODISHA_SSB के लिए हम कराए हैं, टीचर बनने जा रहे हो तो आपको पता होनी चाहिए चीजों को ना। तो पता कैसे रहेगा, जब आप उ-, उसको आप इमेजिन करोगे, जब आप गूगल पे चेक करोगे तब आएगा ना।
हाँ चलो आगे चलते हैं। एक ऐसा प्लांट फैमिली है जहाँ पे टेरेस्ट्रियल ट्री होता है, सर्ब होता है, लियाना होता है, हर्ब होता है। कैसे रिकग्नाइज करते हो? सिंपल और अपोजिट लीफ होते हैं विथ क्या, इसमें देखो मेन पॉइंट क्या है, ये वाला इंटरपेटियोलर स्टिप्यूल, बस इसी से आपको आंसर निकल जाना चाहिए। इंटरपेटियोलर मतलब दोनों साइड से निकलता है बेस से, तो इंटरपेटियोलर स्टिप्यूल रुबियसी का कैरेक्टर है। अब स्टिप्यूल का टाइप आप पढ़ लेना, जैसे एडनेट कहाँ पे होता है, रोज में होता है, ऑक्रीड कहाँ पे होता है, पॉलीगोनेसी में होता है, ठीक है, स-, अ, फोलियोजेज कहाँ पे होता है, ये सब करके स्टिप्यूल से क्वेश्चन आता है। एंटी कैंसरियस ड्रग देखो विंसा रोजिया हो गया, कैथेरेंथस रोजियस हो गया, टेक्सस ये सब हो गया, वहां से निकलता है एंटी कैंसरियस ड्रग। अब किस फैमिली का है विंसा रोजिया, अ, जानते हो? हम्म? जानते हो कि नहीं? <laughs> एपोसाइनेसी से है। धतूरा एनॉक्सिया हो गया, धतूरा से भी नहीं, एथेटोडा वेसिया से, ये एकेंथेसी से है, जट्रोफा कर्कस यूफोरबिएसी से, ये बायोडीजल प्लांट है। फाइंड आउट करना है false statement regard to Asteraceae family. तो एस्टेरेसी में देखो हेड या कैपिटुलम इन्फ्लोरेसेंस बोलते हैं, बेसल प्लेसेंटेशन होता है, ओवरी यूनिलैटरल होता है, लेकिन ये एडवांस फैमिली है तो यहाँ पे हाइपोगाइनस नहीं फ्लावर होता है, ईपीगाइनस फ्लावर होता है। ठीक है जी, क्या फ्लावर होता है? ईपीगाइनस। पेरीगाइनस कहाँ होता है? प्लम रोज, ये सब, ठीक है। ऐसा कौन सा स्पोर है जो सेक्सुअली प्रोड्यूस होता है? देखो कोनिडिया जो हो गया ये आपका असेक्सुअल स्पोर हो सकता है, स्पोरेंजियल स्पोर भी, लेकिन एस्को स्पोर जो एस्कोमाइकोटिना का है ये सैक लाइक स्ट्रक्चर में बल, बन, बनता है, 18 नंबर होता है और ये, अ, इंडोजिनस इसका ओरिजिन होता है और यही सेक्सुअल स्पोर होता है। अरे हमको मत देखो, हमारे बारे में मत सोचो, आप पढ़ाई करो। जेनेटिक मटेरियल ऑफ एडिनोवायरस क्या होता है? तो एडिनोवायरस में डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है। सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए किसमें होता है? Five into one seventy four N M thirteen ये सब में होता है। और डीएसआरएनए कहाँ पे होता है? W T U, W T V और रियो वायरस में होता है। रस्ट ऑफ लिनसेड डिजीज किससे होता है? मेलनस्पोरा लिनी से होता है ना, ये सब याद करना है। अब पक्सीनिया ग्रामिनिस टीटीसी का लाइफ साइकिल बहुत अच्छे से पढ़ लेना। ब्लैक रस्ट ऑफ वीट होता है, फिर बारबेरी और वीट पे कौन कौन सा स्पोर बनता है, ठीक है, ये सारे चीज। Elementary particle of most of the mitochondria composed of, तो एलिमेंट्री पार्टिकल ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया क्या क्या कंपोज किया होता है? तो यही प्रोटीन कॉम्प्लेक्स होता है जहाँ पे एटीपी सिंथेसिस होता है और ये काम कराता है एनर्जी के प्रोडक्शन में। कीमोऑस्मोटिक थ्योरी के लिए पीटर मिचेल ने यही सब बताया था भाई। P R protein, P R protein stand for, P R protein किसके लिए स्टैंड करता है भाई? यही क्वेश्चन है आपका।
गायब हो रहा है। देखो पीआर प्रोटीन के बारे में कहे तो आ, क्या कहोगे, पैथोजेनेसिस रिलेटेड प्रोटीन होता है पीआर प्रोटीन, ठीक है। बायोटिक स्ट्रेस पढ़ोगे तो मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम, तो स्टेबल इकोसिस्टम की बात करोगे तो सबसे ज्यादा स्टेबल इकोसिस्टम कौन सा रहेगा, जहाँ पे आपका क्या होगा, जहाँ पे प्रोडक्शन बहुत ज्यादा होगा, मतलब बायोमास ज्यादा होगा। तो ओशियन में देखो प्रोडक्शन बहुत ज्यादा होता है, तो यहाँ पे ये होगा। चलो चलते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.